हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम रिपेयर करेंगे जो हमारे घर में मिक्सर होता है उसका जार, जग भी आप बोल सकते हो। इसमें दोस्तों क्या होता है, हमारे जो जार में या फिर जग में जो ब्लेड लगे होते हैं या फिर इसके पीछे का जो कपलर होता है, फिरकी होता है, वो अक्सर टूट जाता है। इसे दोस्तों किस तरीके से आपको चेंज करना है हमारी इस वीडियो में आप सीख सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम यही सीखेंगे जो ये हमारा मिक्सर है इसकी फुली रिपेयरिंग, इसके शाफ्ट कैसे चेंज करना है, इसका जो ब्लेड होता है वो किस तरीके से चेंज करना है, या फिर इसका जो पीछे का ये वाला कपलर लगा होता है इसे किस तरीके से चेंज करना है, पूरी डिटेल दोस्तों हमारी वीडियो में आपको मिल जाएगा। कुछ लोग दोस्तों इसे कपलर बोलते हैं, कुछ लोग इसे फिरकी भी बोलते हैं। इसे ओपन करने के लिए दोस्तों मार्केट में आपको इस तरीके का एक टी मिल जाएगा। अगर ये आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो इसे आप हाथ से भी खोल सकते हो, कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे जो हमारा टी है हम कुछ इस तरीके से अपने जग में इसे कनेक्ट कर लेना है ताकि ये जो हमारा फिरकी है ये घूमे नहीं। अब दोस्तों हमारे जग में जो हमारा ब्लेड लगा हुआ है उसे हाथ से पकड़ लेना है। यहाँ पे मैं एक एक चीज़ आपको करके दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। ब्लेड को अच्छी तरीके से पकड़ लेना है और जो अभी हमने आपको ये वाला टी दिखाया है इससे अपने फिरकी में या फिर जो कपलर में लगा के इसे घुमाना है। अब यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ आपको ये ध्यान देना है, इसकी जो चूड़ी होती है वो उल्टी होती है, यानी कि जब आप इसे टाइट करना चाहेंगे उस डायरेक्शन में यह हमारा कपलर खुल जाएगा और जब आप इसे ढीला करना चाहेंगे उस डायरेक्शन में यह हमारा टाइट हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना है। इसे हमें घुमाना उस तरफ है जिस तरफ हम टाइट करते हैं अपना नट बोल्ट, उस डायरेक्शन में हमारा ये कपलर या फिरकी ये खुल जाएगा। तो इसे दोस्तों हम कुछ इस तरीके से इसकी ब्लेड को हाथ से पकड़ लेंगे और जो हमारा टी है उसे हम घुमाएंगे। अगर टी नहीं है तो आप हाथ से भी घुमा सकते हो, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ इस तरीके से हमें इसे घुमाना है, यानी कि सीधे डायरेक्शन में, उस डायरेक्शन में ये हमारा खुल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो चूड़ी होती है वो उल्टी होती है।
तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो हमने इसे बड़ी आसानी के साथ खोल दिया है। अगर आपका ये वाला जो फिरकी कपलर जो भी आप बोलते हैं अगर ये टूटा हो तो इसे अच्छे तरीके से खोल के फिर से आप लगा सकते हो। अगर आपके ब्लेड में प्रॉब्लम हो तो आप इसे निकाल सकते हो। तो निकालने से पहले दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, इसमें कुछ वार्सल भी लगे होते हैं, आपको ध्यान दे देना है कि किस साइड लगे थे उस साइड आपको फिर से वापस लगा देना है। अब यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमारा बाहर आ चुका है।
तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो हमने पूरा सेट बाहर निकाल लिया है और अब हमारा जो ब्लेड टूटा था हम ब्लेड को चेंज करेंगे। तो इसे निकालने के लिए दोस्तों हमें ज़रूरत पड़ेगी एक प्लास की, कुछ इस टाइप का, और प्लास से हम जो हमारा शाफ्ट होगा उसे पकड़ लेंगे ताकि ये घूमने ना पाए, कुछ इस तरीके से। और अब हमें ज़रूरत पड़ेगी एक रिंच पाने की, उससे हम घुमाएंगे दूसरे वाला सिरा, जैसा कि हमने कपलर खोला था ठीक उसी डायरेक्शन में घुमा के हमें खोलना है। तो आप जैसे ही घुमाएंगे तो अक्सर ऐसा ही होता है कि जो इसका फाइबर होता है वो टूट जाता है, क्योंकि दोस्तों हमारा जो नट और फाइबर है दोनों की ढलाई एक ही में होती है, आप देख सकते हो। तो फाइबर टूट चुका है, उसके नीचे नट आपको दिख रहा होगा। तो हम अच्छे तरीके से इसके जो साइड में फाइबर दिख रहे हैं, इसे अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे और उसके बाद फिर खोलने की कोशिश कर रहे हैं। फाइबर दोस्तों आप जब नया सेट लेंगे यानी नया ब्लेड लेंगे उसके साथ ही में लगा हुआ मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे हमने फाइबर की जो साइड में फाइबर लगा था उसे अच्छे से हटा दिया है और अब हम नट को खोल रहे हैं। याद रहे दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले ही खोल के दिखाया, इसकी चूड़ी उल्टी होती है, तो इसलिए दोस्तों आपको ध्यान दे के खोलना है। एक चीज़ दोस्तों मैं और आपसे कहना चाहता हूँ कि हमारी वेबसाइट जल्दी ही शुरू हो जाएगी W W W dot power Tak dot in करके। उन सभी पे जो इसके पार्ट्स हैं, यानी कि जो मिक्सर के पार्ट्स हैं, इन्वर्टर के पार्ट्स हैं, वहाँ से आप जाके हमारी वेबसाइट से ख़रीद सकते हैं। जल्द ही हमारी वेबसाइट शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप खोल सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा ब्लेड है उसका एक लेग टूट चुका है और अब हम चेंज करेंगे। तो आप दोस्तों इसका ब्लेड भी चेंज कर सकते हो या फिर इसका जो आप शाफ्ट देख रहे हो अगर ये ख़राब हो जाए तो इसी तरीके से सेम खोल के आप शाफ्ट को भी चेंज कर सकते हो। देखिए तो दोस्तों अगर आप इसका शाफ्ट बदलना चाहें तो शाफ्ट भी बदल सकते हैं। इसका अगर ब्लेड टूट जाए वो भी बदल सकते हैं, या फिर इसके पीछे का जो फिरकी चरखी लगा होता है वो टूट जाए वो भी बदल सकते हैं। कोई दिक्कत नहीं, आप आसानी से आप खोल के बदल सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं हमने एक एक पार्ट्स का निकाल लिया है। अब दोस्तों इसमें हम नया ब्लेड लगाते हैं और उसके बाद इसे अच्छे तरीके से फिट करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमारे पास अभी फोर लेग का ब्लेड नहीं था, यानी उसमें फोर लेग थे, चार लेग थे। अभी हमारे पास दो ही लेग है, हम दो ही को लगाने वाले हैं। तो जैसा जैसा हमने इसे खोला था, यानी कि जैसा जैसा इसका वार्सल वगैरह लगा था, अच्छे तरीके से लगा देंगे, उसके बाद ब्लेड को लगाएंगे। देखिए पूरा सेट के साथ में आता है, ये जो यानी कि हमारा जो फाइबर टूटा था वो इसमें लगा होता है, यानी कि आप नया सेट लेंगे उसमें लगा होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब इसका जो नट है हम अच्छे तरीके से अपना जो शाफ्ट है उसमें फिक्स कर लेंगे, वार्सल वगैरह को अच्छे से टाइट कर लेंगे और उसके बाद हम अपनी मिक्सी में अच्छे तरीके से इसे फिक्स कर देंगे। तो इसमें दोस्तों होता कुछ नहीं है, आपको एक ही बात का केवल ध्यान देना होता है, इसकी जो चूड़ी, आप चूड़ी समझ जाएंगे तो अच्छे तरीके से आप खोल के इसे रिपेयर कर सकते हैं। यानी कि सभी घरों में लगभग लगभग ये मिक्सी होते हैं और इसका काम अच्छा निकलता है। आप इसका काम शुरू कर दोगे तो आपको अच्छा पैसा भी मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो हमने हाथ से टाइट किया, अभी हमारा ब्लेड ढीला दिख रहा है। अभी यहाँ पे देखिए हल्का इसमें लूजिंग है, लूजिंग पॉइंट दिख रहा है, यानी कि आपको इसे लूज़ नहीं छोड़ना है। इसे अच्छे तरीके से आपके पास चाहे पाना हो रिंच हो, अच्छे तरीके से आपको टाइट कर देना है। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे तरीके से टाइट कर लेंगे ताकि ये जो ढीला है ये इसका ब्लेड ढीला नहीं होना चाहिए। और एक चीज़ दोस्तों, आपको इस पे ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है, नहीं तो ये फाइबर का ऊपर का कैप होता है, जैसा कि मैं इसे खोल रहा था पहले वो टूट गया है, तो इसलिए आप टाइट करेंगे फिर भी अगर ज़ोर लगाएंगे तो टूट जाएगा। अब इसे दोस्तों जिस डायरेक्शन में यानी कि हम खोलते हैं उस डायरेक्शन में ये टाइट होता है। तो यहाँ पे ये अच्छे तरीके से दोस्तों टाइट हो चुका है और हमारा जो ब्लेड है वो अच्छे तरीके से लग चुका है। इस तरीके से आप कर पाएंगे, कोई ज़्यादा इसमें दिक्कत नहीं है, आप बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं। आपके पास एक प्लास होना चाहिए बस। तो यहाँ पे दोस्तों हमने ब्लेड को अच्छे तरीके से टाइट कर लिया है। अब जो वार्सल निकले थे ऊपर नीचे दोनों लगे होते हैं, दोनों को अच्छे तरीके से वार्सल डाल देंगे अपने साफ्ट में और ऊपर नीचे दोनों वार्सल होता है, ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, वार्सल आपको ज़रूर लगाना है। और उसके बाद हम अच्छे तरीके से इसे फिट कर लेते हैं। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगर ये साफ्ट या फिर आप इसका ब्लेड या फिर इसका कपलर अगर बदल लेने जाएं मार्केट से तो पुराना वाला ज़रूर लेके जाएं, क्योंकि ये चार या पांच टाइप के आते हैं। तो इसलिए अगर कह के लेके आएंगे तो हो सकता है कि आपका जो ब्लेड है वो आपके जार में ना लगे। तो इसलिए दोस्तों आप जब भी ख़रीदें तो पुराना वाला लेके जाएं। अब कुछ इस तरीके से दोस्तों हमने इसमें इन कर लिया है और जो हमारे वार्सल थे ऊपर भी लगे थे नीचे भी लगे थे पुराने वाले में, यहाँ पे खोलते समय तो अच्छे तरीके से हम वार्सल डाल देंगे ताकि ये ढीला ना हो। अगर दोस्तों ये ढीला रहेगा तो ये हो सकता है कि मिक्सर का आपका साफ्ट ख़राब हो जाए या फिर उसमें जो अंदर बुश लगा होता है वो ख़राब हो जाए। तो इसलिए आपको ध्यान दे देना है, यानी कि जितने वार्सल आपने निकाले थे उन सभी को अच्छे तरीके से फिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे हमने वार्सल अच्छे तरीके से लगा दिया है और अब अपना जो फिरकी होती है, कपलर होता है, उसे टाइट करते हैं। अब यहाँ पे फिर से मैं एक बार आपसे बता रहा हूँ, इसकी चूड़ी उल्टी होती है। यहाँ पे देखिए मैं इसको खोलने के खोलने की प्रयास कर रहा हूँ। अब देखिए अच्छे तरीके से ये टाइट हो रहा है। तो चूड़ी पे आप अगर ध्यान देंगे तो अच्छे तरीके से ये सब कर पाएंगे आप, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। हल्का सा इसे टाइट कर लेंगे और ज़्यादा इस पे दोस्तों आपको ज़ोर नहीं देना है, अगर आप ज़्यादा ज़ोर लगाएंगे तो आपका ये टूट जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा सेट पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि अब इसमें हम कुछ भी जो भी मसाले हमें पीसना हो वो पीस सकते हैं। तो इस तरीके से आप चाहे इसके कपलर को रिपेयर कर लीजिए या फिर इसका साफ्ट चेंज कर सकते हैं, इसका ब्लेड चेंज कर सकते हैं, कोई इसमें समस्या नहीं है, आप बड़ी आसानी के साथ आप कर पाएंगे। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आई हो तो मैं एक बार आपसे फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी टाइप के दोस्तों वीडियो आपको मिलते रहेंगे इन्वर्टर के, स्टेबलाइज़र के, मिक्सर के, कटर के।